Good morning students, we are studying chapter 2, long and short, class 4, subject maths, NCRT textbook, page number 18. Here are the Indian records and world records for some jumps. यहाँ पर एक table दी हुई है, उसमें आपको Indian record और world record jump के लिए दी हुए है. Find out from the table. हमें क्या करना है? इस table से कुछ questions दी हुए है, उनके answers find out करना है. Let's see, question number 1. How many centimeters more should चंदरपाल jump to equal the men's world record for high jump? तो हमें क्या करना है? इस first question में, चंदरपाल को high jump men's world record बना दे के लिए और कितने centimeter jump करना होगा, यह हमें find out करना है. कैसे करेंगे? हम first of all, चंदरपाल का जो record है, वो हम इसमें table में देखते हैं. यहां पर देखिए, चंदरपाल का Indian record में है 2 meter and 17 centimeter. ठीक है? and world record जो high jump का है men के लिए, वो है 2 meter and 45 centimeter JVRS. So, we will solve this question. world record for high jump is equal to, कितना है? 2 meter and 45 centimeter. चंदरपाल record of high jump 2 meter and 17 centimeter है. कितना उसको और ज्यादा jump करना पड़ेगा? तो इसके लिए हम क्या करेंगे? हम उसको minus करेंगे. therefore, more number of centimeters required by चंदरपाल to equal men's high jump world record. हम क्या करेंगे? 2 meter 45 centimeter में से 2 meter 17 centimeter minus करेंगे. centimeter में से centimeters minus करेंगे. जब centimeter में से centimeter minus होगा, तो हमारे पास में आएगा 45 minus 17 is equal to 28 centimeter. और 2 meter में से 2 meter minus करेंगे, तो हमारे पास कुछ नहीं बचेगा, यानि कि 0 बच जाएगा. तो हमें सबसे पहले बोवी एका record high jump का देखना होगा, टेबल में. जब हम टेबल से देखेंगे, तो हमारे पास उसका record आता है, 1 meter 91 centimeter. बोवी ए रिकोर्ड फॉर high jump, 1 meter 91 centimeter. So, required centimeter to reach 2 meter, 2 meter तक पहुचने के लिए, यानि 2 meter jump करने के लिए, और कितना उसको ज्यादा jump करना है, यह find out करने के लिए, again हम minus करेंगे, subtraction करेंगे, then हम किसमे से किसको subtract करेंगे, 2 meter में से 1 meter 91 centimeter को हम subtract करेंगे, अब देखो इसको simple बनाने के लिए हमने क्या किया है, 2 meter को हमने लिख दिया 1 meter plus 1 meter ठीक है और 1 meter में होते हैं 100 centimeter तो हम क्या लिख देंगे इसको 1 meter and जो दूसरा 1 meter था उसको हमने लिख दिया 100 centimeter minus 1 meter 91 centimeter अब हम सबसे पहले centimeter में से centimeter minus करेंगे तो 100 में से 91 minus करते हैं तो हमारे पास बज़ता है 9 centimeter में से 1 मिटर माइनस करते हैं तो जीरो याने कुछ नहीं तो जब 0 मिटर है तो मुझे लिखेंगे नहीं तो हमारे पास आंसर क्या रहे जाएगा कि वह नाइन सेंटिमीटर गैलिना आज लॉंग जंप इस नियरली आपको फाइंड आउट करना है गैलिना का जो लॉंग जंप है वो वैल्यू किसके इक्वल है यह किसके नियरली है किसके बराबर है लगबग है जो उप्शन A 7 मीटर्स उप्शन 6 a half मीटर्स एट मीटर्स हम क्या देखेंगे सबसे पहले टेबल में से गैलिना का जो लॉंग जंप उसका रिकोड हम चेक करएंगे तो उसका रिकोड कितना आता है गैलिना लॉंग जंप रिकोड mori is seven meter 52 सैंटिमीटर ठीके seven सबसे पहले चेक करेंगे सेवन मिटर से बहुत अगर हम इसको माइनस करके देखते हैं तो भी बहुत ज्यादा डिफरेंस आता है एसा ही 8 मिटर में से अगर हम 7 मिटर और 52 सेंटी मिटर को माइनस करते हैं तो भी बहुत ज्यादा डिफरेंस आता है लेकिन अगर 7 मिटर और 50 सेंटी मिटर को अगर हम इससे कंपेर करें यानि कि जो हमारा option C B है वो हमारा सही आंसर होगा यानि कि गेलिना का जो लॉंग जंप का जो रिकोर्ड है यानि कि 7 मिटर 52 सेंटी मिटर यह किसके नियर में है यह 7 मिटर एन यह 1.5 मिटर सेंटे ऑप्शन B हमारा सही होगा तो इस नियरली 7 मिटर सेंटी में है ऑप्शन B ठीक है question next question number four look at the women's world records what is the difference between the longest jump and the highest jump हमें क्या करना women's world record check करना है table में और longest jump और highest jump का जो difference है यानि कितना difference आ रहा है दोनों में वह हमें find out करना है तो सबसे पहले हम लिखेंगे women's world record for high jump कितना है two meter and nine centimeter ऐसे women's world record for long jump कितना है seven meter fifty two centimeter difference find out करना है difference जब हम find out करते है students हमेशा ध्यान रखिए जो value बड़ी होती है यानि big value में से small value को minus करते है seven meter fifty two centimeter में से two meter nine centimeter को minus करना है पहले seven centimeter में से centimeter minus करेंगे तो 52 है यहां सेंट में यहां पर nine centimeter है fifty two में से हम nine minus करेंगे तो हमारे पास में आएगा 43 centimeter ठीक है और जब seven meter में से हम two meter minus करेंगे तो हमारे पास कितना जाएगा हमारे पास आएगा five meter तो हमारा next question if mike p could jump centimeters longer his jump would be full nine meters यानि कि mike p को और कितना जंप वो करता कि उसकी जो जंप है वो nine meters हो जाती complete तो सबसे पहले हम टेबल में देखेंगे mike p का record कितना है ना mike p का record जब हम टेबल में देखते हैं तो हमारे पास में आता एट मीटर एंड 95 सेंटी मीटर ठीक है तो हम क्या करेंगे इस value को हम minus करेंगे किस में से किसको minus करेंगे difference तू रीच nine meter है ना कितना मतलब difference होगा तो कैसे find out करेंगे बहुत आसान तरीका है इसको find out करने का कैसे करेंगे find out हम क्या करेंगे 9 मीटर में से जो हमारे पास में यह जो value आ रही है इस value को हम माइनस कर देंगे एट मीटर एंड 95 सेंटी मीटर को हम माइनस कर देंगे कैसे माइनस करेंगे देखो हम इसके लिए हम यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले और nine meter है नाएनन को हम लिख सकते हैं eight मीटर प्लस ऒन मिटर ठीक है और one मीटर को हम लिख सकते है 100 cm तो हमने यहां पर लिखा 8 meter यहां लिखा हमने 100 cm इसमें हमने लिखा 8 meter और 95 cm माइनस किया 100 में से 95 माइनस करते हैं तो हमारे पास मैं आता है 5 cm और 8 में से 8 माइनस किया तो कुछ नहीं बचा है, 0 meter यानि हमारे पास में मिटर में तो क्या रहा जीरो कुछ नहीं और सेंटिमिटर नों क्या बचे गया फाइफ सेंटिमिटर तो जो हमारा आंसर होगा वो भी क्या होगा फाइफ सेंटिमिटर question number six हमारे पास में whose high jump is very close to two and half meter two and half को हम इस तरह से लिख सकते हैं two meter half का मतलब होता है 50 centimeter है तो हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं तो मिटर एंड फिफ्टी सेंटिमिटर हमें चेक करना है step का के option a option b is चंद्रपार option c is jvrs and option d is बो भी ए तो हमें चेक करना है के टू मिटर एंड फिफ्टी सेंटिमिटर जो रिकॉर्ड है उसके इकुल में इन चार option में से किसका रिकॉर्ड है या नियरली लगबग किसका बराबर है रिकॉर्ड तो हमें क्या पता चलता है जब हम टैबल देखते हैं तो jvrs is high jump is 2 meter 45 cm ठीक है jvrs का जो रिकॉर्ड है वो टू मिटर एंड फिफ्टी फॉर्टी फाइफ सेंटिमिटर है hence hence it is closer to two and half meter ठीक है यानि कि जो two and half meter के इकॉल किसका रिकॉर्ड आ रहा है approximate जो रिकॉर्ड है लगबग जो बराबर में आ रहा है या nearby जो रिकॉर्ड है वो है jvrs का तो हमारा जो option है jvrs वाला वो हमारा correct option and that will be our answer